जब अपना चना तीन महीने का हो जाए और फ्लोरिंग अवस्था में आने वाला हो, तब कौन कौन सी बातें हमें ध्यान में रखनी चाहिए कौन कौन सी चीज़ें करनी चाहिए, स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो को अंत तक देखें बिना स्किप किए। नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश सिहाग, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sihag aggregate agro में। ये देखिए, ये अपना चना लगभग तीन महीने का होने वाला है। सबसे पहले तो इस अवस्था में अगर आपका चना आ जाए तो उसकी सिंचाई आपको बंद कर देनी है, ठीक है। अब सिंचाई की बात हम आगे करेंगे, उसके बाद आपको करना क्या है। सबसे पहले आपने इसमें निराई गुड़ाई तो इस अवस्था में कर दी होगी, फिर भी अगर इसमें कुछ खरपतवार के पौधे आपको नज़र आए तो वो आपको निकाल देना है। खरपतवार बिल्कुल नहीं रखना है उसमें। घूम के ऐसे मतलब चाहे लेबर लगा के निकालो या आप खुद लग के निकालो, मतलब खरपतवार बिल्कुल नहीं बचना चाहिए खेत में, क्योंकि खरपतवार होगा तो उसमें लट जब आपके वो फल लगेंगे, फलियाँ लगेंगी, तो उसमें मतलब जो लट होती है उसका प्रकोप बढ़ने के चांसेस 99% होते हैं जब आपके खेत में चने में खरपतवार होती है। पहली बात, खरपतवार आपको बिल्कुल उसमें से निकाल देना है। अब बात करते हैं सिंचाई की। सिंचाई आपको तब करनी है जब आपका चना 50% फ्लोरिंग आ जाए चने में, ठीक है। ऐसा लगे कि अब फल फलियां बननी शुरू होंगी, तब आपको सिंचाई करनी है। और सिंचाई करते समय आपको उसमें हल्की मात्रा में नाइट्रोजन की पूर्ति करनी है। नाइट्रोजन उसमें आपको हल्की मात्रा में देना है। अगर आप जैविक खेती करते हैं तो जैविक तरीके से दीजिए, अगर आप रासायनिक खेती करते हैं तो यूरिया दे सकते हैं पाँच किलो पर बीघा के हिसाब से। ज़्यादा नहीं डालनी है, चने में यूरिया की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, केवल पाँच किलो तक यूरिया ही आपको उसमें डालनी है। और अगर आप जैविक खेती करते हैं तो जैविक में भी नाइट्रोजन की पूर्ति मतलब कर सकते हैं आप। उसके बाद आपको सिंचाई के पाँच या सात दिन बाद में जैविक कीटनाशक का एक स्प्रे करना है इसमें, उससे आपकी फ्लोरिंग बहुत अच्छी होगी और लट वगैरह का प्रकोप भी इसमें नहीं आएगा। जैविक कीटनाशक कैसे बनाया जाता है अगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका हम लिंक डाल देंगे, देख लेना। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।